हेलो डियर स्टूडेंट्स, कई बार आपने सुना होगा कि सरकारी कर्मचारियों का महँगाई भत्ता बढ़कर इतने प्रतिशत हो गया, या फिर न्यूनतम मजदूरी के बारे में भी कई बार आपने न्यूज़पेपर में न्यूज़ पढ़ी होगी। तो आज डियर स्टूडेंट्स हम यही सीखने वाले हैं कि किस तरह से और क्या बेस होता है इन डीएनएस अलाउंसेज यानी महँगाई भत्ते का या मिनिमम वेजेस यानी न्यूनतम मजदूरी के संबंध में। तो आज का हमारी ई क्लास का टॉपिक है CONSUMER PRICE INDEX NUMBER और इसके बारे में यदि आप पूरे अच्छे से जानना चाहते हैं इसके कौन से मेथड्स हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखिएगा। तो शुरू करते हैं डियर लर्नर्स, स्वागत है आपका डॉक्टर विनीता अरोड़ा की क्लास में और आज का हमारा topic CONSUMER PRICE INDEX NUMBER। CONSUMER PRICE INDEX NUMBER की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि CONSUMER PRICE INDEX NUMBER calculate करे ही क्यों। देखिए, इससे पहले के वीडियोस में मैंने आपको बताया था हम प्राइस इंडेक्स नंबर कैलकुलेट करते हैं, लेकिन प्राइस इंडेक्स नंबर स्पेशली प्राइजेस के संबंध में कैलकुलेट होते हैं जो कि एक किसी कमोडिटी या किसी वस्तु के संबंध में होते हैं। यदि हम ये जानना चाहें कि पाँच वर्ष पूर्व और इस वर्ष शुगर की क्या रेट है या पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों के संबंध में भी कई बार आपने न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा, तो ये किसी एक कमोडिटी के प्राइजेस के संबंध में इंडेक्स नंबर कैलकुलेट होता है तो ये प्राइस इंडेक्स नंबर में होता है। लेकिन यदि हम जानना चाहें कि डिफरेंट डिफरेंट कमोडिटीज का एक साथ प्राइजेस पर क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है तो हम यहाँ CONSUMER PRICE INDEX NUMBER calculate करेंगे। यानी समाज के विभिन्न वर्गों में रीति रिवाज, फैशन या कंज्यूमेबल जितनी भी वस्तुएँ हैं उसके संबंध में कोई ना कोई अंतर पाया जाता है और सामान्यतः इनके मूल्य में जो परिवर्तन होते हैं उससे उपभोक्ताओं की जीवन स्थिति में, उनके लिविंग स्टैंडर्ड में बहुत फर्क पड़ता है। तो यहाँ पर यदि हम CONSUMER PRICE INDEX NUMBER की बात करते हैं तो इस संबंध में CONSUMER PRICE INDEX NUMBER में उन सारी कमोडिटीज को शामिल किया जाता है जो एक सामान्य उपभोक्ता के रूप में हम यूज में लेते हैं। कमोडिटी से मेरा मतलब उन सभी वस्तुओं से है जो हमारे सामान्य रूप में, हमारे सामान्य जीवन में उपभोग में आती है, वो चाहे आटा, दाल, शक्कर, पेट्रोल या और कोई भी सामान्य चीज़ें हो सकती है जो कि हम उपयोग में लेते हैं। तो देखिएगा, CONSUMER PRICE INDEX NUMBER में डिफरेंट कमोडिटीज यानी वो सभी वस्तुएँ जो हमारे सामान्य जीवन में उपयोग में आती है, उन सभी उपयोग में आने वाली वस्तुओं का एक साथ प्राइजेस कंपेयर किया जाता है, तो इसे हम CONSUMER PRICE INDEX NUMBER कहते हैं। जनरली हम इसे cost of living index number भी कहते हैं। और स्टूडेंट्स, इस CONSUMER PRICE INDEX NUMBER का जनरली हम जो उपयोग करते हैं वो इसी में होता है। यानी जब हम महँगाई भत्ते की बात करते हैं, यानी महँगाई भत्ता बढ़कर इतने प्रतिशत हो गया है, तो ऐसी स्थिति में महँगाई भत्ता कब डिसाइड होगा? जब हमें मालूम चलेगा कि CONSUMER PRICE INDEX NUMBER की क्या स्थिति है, पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष में क्या CONSUMER PRICE INDEX रहा है। इसी तरह से यदि मजदूरों की न्यूनतम मजदूरी डिसाइड की जाती है, जैसे आपने सुना ही होगा मनरेगा वाली स्थितियाँ कई सारी गवर्नमेंट की प्लानिंग्स होती है जहाँ पर गवर्नमेंट मजदूरों के संबंध में न्यूनतम आय डिसाइड करती है। तो ये न्यूनतम आय कैसे डिसाइड होती है, यानी वर्तमान में जो कमोडिटीज चल रही है जो सामान्यतः उस मजदूर के जीवन निर्वाह को प्रभावित कर सकती है, तो ऐसी स्थिति में इन सभी कमोडिटीज के संबंध में प्राइजेस पर क्या इम्पैक्ट है, इसी इम्पैक्ट को मेजर करते हुए, इसी इम्पैक्ट के प्राइस इंडेक्स नंबर को देखते हुए वह न्यूनतम मजदूरी निर्धारित करती है। और साथ ही इसका उपयोग मूल्य नियंत्रण में भी किया जा सकता है। कई बार प्याज की कीमतें बढ़ जाती है या सामान्य वेजिटेबल्स जो हम यूज़ करते हैं उसकी कीमतें बढ़ जाती है, तो ये कैसे पता चलता है? Overall consumer price index number calculate किया जाता है और इससे हमें पता चलता है कि ये वस्तुओं की कीमत बढ़ गई है, यानी महँगाई बढ़ गई है। सरकार का एक विशेष कार्य भी ये रहता है कि इन बढ़ती हुई प्राइसेस पर कंट्रोल करे। तो guys, consumer price index number को कैलकुलेट करने और उसके उपयोग के संबंध में जानकारी हमने प्राप्त की। नाउ हम बात करते हैं इसके मेथड्स कौन-कौन से हैं। CONSUMER PRICE INDEX number के कंस्ट्रक्शन के संबंध में दो मेथड्स हैं, बहुत ही ईजी मेथड्स हैं ये, जिनके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं, उन्हीं से रिलेटेड कुछ फॉर्मूलेज आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, लेकिन बस नाम बदल गए हैं। तो सबसे पहला मेथड जो है ये है समूह व्यय रीति या भारित समूही व्यय विधि, यानी इसको इंग्लिश में हम कहेंगे एग्रीगेट एक्सपेंडिचर मेथड या वेटेड एग्रीगेटिव मेथड। और दूसरा हमारा है भारित मूल्यानुपात विधि या पारिवारिक बजट विधि। देखिए यहाँ पर weighted average of relatives method या family budget method, important name है, जनरली एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर वही सारे फॉर्मूलेज आपको मिलेंगे जो आप पूर्व में भी पढ़ चुके हैं। सबसे पहले बात करते हैं एग्रीगेटिव एक्सपेंडिचर मेथड। ये मेथड क्या कहता है, इसको बात करने से ज़्यादा हम पहले इसके फॉर्मूले पर बात कर लेते हैं। देखिए एग्रीगेटिव एक्सपेंडिचर मेथड ये कहता है कि P one divided by P zero, जो कि हमारा बेसिक प्राइस इंडेक्स का फॉर्मूला होता है, उस बेसिक प्राइस इंडेक्स के फॉर्मूले में यदि हम क्यू ज़ीरो का भार देते हैं, क्यू ज़ीरो से आप हमारा मतलब क्या है, क्यू ज़ीरो से हमारा मतलब प्रीवियस ईयर की क्वांटिटी से है, बिल्कुल सही, यानी जो प्रीवियस ईयर की हमारी क्वांटिटीज है उसका हमें भार देना होगा, जो हमारा P one divided by P zero के बेसिक फॉर्मूले के साथ जुड़ेगा। यानी हमारा जो फॉर्मूला बनेगा वो क्या होगा, sigma P one divide sigma P one P zero divided by sigma P zero Q zero. और प्रतिशत में हम कैलकुलेट करना चाहते हैं तो हम यहाँ मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड कर देते हैं। ये आपने फॉर्मूला को देखकर आपको याद आ रहा होगा कि हमने ये फॉर्मूला कहाँ पढ़ा है। ये फॉर्मूला हमने पढ़ा है वेटेड एग्रीगेटिव मेथड्स में। जब हमने बात की थी वेटेड एग्रीगेटिव मेथड्स की, वेटेड मेथड्स की बात की थी, तो उन वेटेड मेथड्स का पहला फॉर्मूला हमने पढ़ा था वेटेड एग्रीगेटिव मेथड्स। तो यहाँ वेटेड एग्रीगेटिव मेथड का फॉर्मूला ही यूज में लेना है, इसीलिए मैंने आपको कहा था सारा रिपीटेशन है, केवल नाम बदल गए हैं। इसी के साथ आपको और भी कुछ याद आ रहा होगा, हमने ये फॉर्मूला पढ़ा है लेस्पियर में, यानी जब हमने डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूलेज पढ़े थे वेटेड इंडेक्स नंबर कैलकुलेट करने के, तो वहां पर हमने लेस्पियर का फॉर्मूला भी पढ़ा था और लेस्पियर भी यही कहते हैं P one divided by P zero, but previous year की क्वांटिटी से इसे मल्टीप्लाई कर दीजिए, प्रीवियस ईयर की क्वांटिटी से इसे भार दे दीजिए। तो इस तरह से हमारा ये कंप्लीट फॉर्मूला पी जीरो वन का बना है, जो कि एग्रीगेटिव एक्सपेंडिचर मेथड, यानी जब हम consumer price index number calculate करते हैं तो उसके पहले मेथड के लिए हमें सिंपल सा फॉर्मूला यूज में लेना है। इसका एक क्वेश्चन जल्दी से हम करते हैं स्टूडेंट्स, और बहुत इजी क्वेश्चन है, थोड़ा सा आपको ध्यान यहाँ देने की जरूरत है कि हमें किस तरह से यहाँ काम करना होगा। एक प्रश्न है आपके पास, 2009 को आधार वर्ष लेते हुए सामूहिक व्यय रीति द्वारा निम्नलिखित समंकों से 2014 के लिए सूचकांक ज्ञात कीजिए। देखिए 2014 के लिए सूचकांक ज्ञात करने हैं, यहाँ पर जो डेटा आपको गिवन है वो 2009 और 2014 के लिए है। आपको समझ में आ रहा होगा 2009 ये हमारा प्रीवियस ईयर कहलाएगा, यानी पी जीरो कहलाएगा, और 2014 हमारा पी वन कहलाएगा। यहाँ हम मार्क भी करते जाते हैं, ये हमारा पी जीरो कहलाएगा और ये हमारा पी वन कहलाएगा। इसी तरह से क्वांटिटीज कंज्यूम्ड गिवन है, यूनिट गिवन है, और यहाँ डिफरेंट डिफरेंट कमोडिटीज देखिए वीट, राइस, अरहर, sugar, salt, oil, clothing, fuel, rent, ये डिफरेंट कमोडिटीज, ये सारी वही चीजें हैं जो हमारे एक सामान्य जीवन निर्वाह के लिए आवश्यक है। Now question को सॉल्व करते समय आपको इन यूनिट्स को ध्यान में रखना है। जिन यूनिट्स में दिया गया है उन्हीं यूनिट्स के अकॉर्डिंग क्वांटिटी कंज्यूम्ड भी निकालना होगा। तो देखिए क्वेश्चन का आंसर हम देखते हैं। यहाँ पर कमोडिटीज आपने लिख दी है, यूनिट जो यूज की है वो ये रही, क्वांटिटीज जो यूज की है और यूनिट हमारी यहाँ पर गिवन है, ये बिल्कुल सेम है जो यहाँ क्वेश्चन में गिवन है। मैंने मैंने आपको बताया था कि बिल्कुल इन यूनिट्स के अनुसार ही आपको क्वांटिटी कंज्यूम्ड निकालना होगा। देखिए सबसे फर्स्ट वीट के लिए आपको दिया हुआ है पर क्विंटल, तो यहाँ पर दो की क्वांटिटी आपने यहाँ लिख दी, दो, सिंपल। Now rice के लिए भी क्विंटल दिया हुआ है तो आपने यहाँ लिख दिया। अरहर के लिए किलोग्राम में दिया हुआ है तो अगेन ट्वेंटी किलोग्राम यहाँ लिख दिया गया है। शुगर के लिए आपको दिया हुआ है, देखिए शुगर पर किलोग्राम है लेकिन यहाँ पर कंज्यूम्ड आया है पॉइंट फाइव क्विंटल, तो पॉइंट फाइव क्विंटल को हम आपको किलोग्राम में चेंज करना होगा। आप अच्छे से जानते हैं एक kilogram is equal to हंड्रेड, एक quintal is equal to hundred kilogram. देखिए यहाँ पर पॉइंट फाइव क्विंटल है, इसको यदि हम किलोग्राम में चेंज करना चाहते हैं तो मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड कर दीजिए। तो मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करने से हमें यहाँ पर फिफ्टी किलोग्राम्स मिलेगा। बस यही चेंजेस आपको ध्यान में रखने हैं। इसी तरह से नेक्स्ट पर क्विंटल गिवन है और यहाँ पर टेन किलोग्राम्स है, यानी इन किलोग्राम्स को हमें क्विंटल में चेंज करना होगा। बिल्कुल इसी की तरह ही आपको क्वांटिटी कंज्यूम्ड कैलकुलेट करना होगा। तो देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हमारा 100 kilograms is equal to one quintal होता है, तो यहाँ पर जब हमें किलोग्राम को क्विंटल में चेंज करना है तो हमें डिवाइड बाय हंड्रेड करना होगा। तो 10 डिवाइडेड बाय हंड्रेड कीजिए तो देखिए पॉइंट वन क्विंटल आ जाएगा। इसी तरह से kilogram kilogram no issue, same ten kilogram लिख दीजिए, मीटर मीटर ट्वेंटी मीटर लिख दीजिए, क्विंटल क्विंटल तो फोर क्विंटल यहाँ लिख दीजिए पर हाउस, तो सिंपल वन हाउस का यहाँ पर आपने क्वांटिटी कंज्यूम्ड निकाल दिया। बस गाइज ये हमारा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हमारा क्यू ज़ीरो बनता है और फॉर्मूले में आपको अच्छे से पता है कि हमें क्यू ज़ीरो की रिक्वायरमेंट है। यदि ये चीज़ आपने गलत कैलकुलेट किया है तो आपका पूरा क्वेश्चन यदि आपको आता है तो भी गलत होगा। तो यहाँ पर क्वांटिटीज़ का बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। इसके बाद का क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल, पी ज़ीरो उतार लिया गया जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, पी वन उतार लिया गया जो भी क्वेश्चन में दिया हुआ है। हमें करना क्या है, पी ज़ीरो को क्यू ज़ीरो से मल्टीप्लाई करना है, तो सारे पी ज़ीरोस को क्यू ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर लीजिए जो क्वांटिटीज़ आपने कैलकुलेट की थी। उसी तरह से पी वन को क्यू ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर लीजिए, जो वैल्यूज़ आपने कैलकुलेट की थी उसे यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके अपने कैलकुलेटर को ऑन करके इसे करके ज़रूर देखिएगा, क्योंकि यदि आप अच्छे से समझना चाहते हैं इन मेथड्स को तो साथ-साथ में करना भी ज़रूरी है। तो गाइज यहाँ पर P zero Q zero का टोटल निकला है टू फाइव टू ज़ीरो और इसी तरह से पी वन क्यू ज़ीरो का टोटल निकला है फोर वन सेवन ज़ीरो। अब वैल्यूज़ हमें मिल चुकी है sigma P one Q zero की और साथ ही sigma P zero Q zero की, तो इन्हें अब फॉर्मूले में फिट कीजिए। यहाँ आपका फॉर्मूला, फॉर्मूले में वैल्यू फिट कीजिए और आंसर कैलकुलेट कीजिए। देखिए हमारा आंसर क्या आता है। हम अगले पेज पर चलते हैं और अगले पेज में हमारा आंसर भी है four one seven zero divided by two five two zero multiplied by hundred, ये हमारा आंसर है वन सिक्सटी फाइव पॉइंट फाइव। यानी अब हम कहना चाहते हैं यदि हम इस कंपेयर करें पिछले वर्ष के इंडेक्स नंबर से, तो आप अच्छे से जानते हैं आधार वर्ष का इंडेक्स नंबर हंड्रेड होता है, इसलिए यदि हम इसमें से हंड्रेड माइनस कर दें तो हमें इस वर्ष का इफेक्ट पता चल जाएगा, और वो ये कि इस वर्ष पैंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत मूल्यों में वृद्धि है। तो इस तरह से महँगाई भत्ता डिसाइड किया जा सकता है या अन्य कार्य किए जा सकते हैं जो गवर्नमेंट की प्लानिंग के लिए आवश्यक हैं। तो गाइस चलते हैं जल्दी से अब सेकंड मेथड की ओर। सेकंड मेथड है हमारा पारिवारिक बजट विधि, फैमिली बजट मेथड। बहुत इजी है, अगेन फॉर्मूला रिपीटेशन में ही है जो आपने पहले भी पढ़ा है।
देखिए फैमिली बजट मेथड इंपॉर्टेंट भी है, इसे generally weighted average of relatives method के नाम से भी जाना जाता है। इस विधि में सूचकांकों का यदि कैलकुलेशन करना है, इंडेक्स नंबर कैलकुलेट करना है, तो आपका फॉर्मूला होगा sigma R W divided by sigma W. याद कीजिए, रिकॉल कीजिए, आपने ये फॉर्मूला कहाँ पढ़ा है। ये फॉर्मूला है हमारा वेटेड मेथड्स का सेकंड मेथड जो हमने पढ़ा था, रिलेटिव मेथड्स यानी श्रृंखला अनुपात, श्रृंखला विधि, रिलेटिव्स मेथड हमने जब पढ़े थे उसमें भी हमने यही फॉर्मूला दिया था, sigma R W divided by sigma W. मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर आर का मतलब होता है मूल्यानुपात यानी प्राइस रिलेटिव्स, और ये प्राइस रिलेटिव्स किस तरह से निकाले जाते हैं, P one divided by P zero. इसी तरह से डब्ल्यू क्या होता है, यहाँ डब्ल्यू से मेरा आशय है हमेशा पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो, यानी प्रीवियस ईयर के प्राइजेस और प्रीवियस ईयर की क्वांटिटी को आपस में मल्टीप्लाई किया जाएगा तो ये हमारा डब्ल्यू कैलकुलेट होगा। ये थोड़ी सी बातें आप ध्यान रखिएगा, और ये सारे लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिए हुए हैं। इन लिंक को आप क्लिक करके मेरे इन पिछले वीडियोस को भी देख सकते हैं एक रिकॉल करने के लिए। तो गाइस जल्दी से एक क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 2013 को आधार वर्ष मानना है और फैमिली बजट मेथड से आपको कैलकुलेट करना है। CONSUMER PRICE INDEX NUMBER आपको दिए हुए हैं सारे कमोडिटीज, साथ ही में क्वांटिटी कंज्यूम्ड गिवन है, पर यूनिट क्वांटिटी आपने देख लिया है कि हमारा सारा क्वांटिटी और यूनिट सेम है तो नो इशू। आगे चलिए, प्राइजेस आपको गिवन है पी ज़ीरो और पी वन के प्राइजेस गिवन है। नाउ गाइज अब वैल्यू पुट कर लीजिए। यहाँ पर आपकी कमोडिटीज गिवन है, क्यू ज़ीरो जो हमारी यहाँ पर गिवन है, मैंने आपको बताया था कि यूनिट सेम होनी चाहिए, यूनिट सेम है तो सेम की सेम क्वांटिटीज हमने यहाँ पर लिख दी है। पी ज़ीरो आपको एज इट इज़ उतारना होगा, पी वन भी आपको एज इट इज़ उतारना होगा। सबसे पहले आर कैलकुलेट करते हैं। देखिए आपको यहाँ आर चाहिए तो आर के लिए मैं फार्मूला आपको दे चुकी हूँ, P one divided by P zero कर दीजिए। बहुत सिंपल है, अपना कैलकुलेटर उठाइए और शुरू हो जाइए P one divided by P zero. ये हमारा पी वन है और पी ज़ीरो, इन्हें आपस में डिवाइड कर दीजिए और मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड भी साथ में कर लीजिए क्योंकि हम परसेंटेज की बात करते हैं। तो फाइनली आपको वैल्यू मिल रही होगी और साथ ही में पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो यानी वेट्स कैलकुलेट कीजिए। वेट्स कैलकुलेट करने के लिए मैंने आपको फॉर्मूला दिया है, पी ज़ीरो और क्यू ज़ीरो को आपस में मल्टीप्लाई कर लीजिए। पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो आपस में मल्टीप्लाई होने के बाद कुछ इस तरह से फाइनली आर डब्ल्यू कैलकुलेट करना है। हमारे पास आर रेडी है, डब्ल्यू भी रेडी है, आपस में इन्हें मल्टीप्लाई करके आप फाइनली वैल्यू निकाल दीजिए सिग्मा आर डब्ल्यू की, जो कि हमारे पास आ रही है 15,880। नाउ सिग्मा डब्ल्यू भी जो हमारा वेट हमने दिया था पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो का है वो 143 है। फॉर्मूले में वैल्यू पुट कीजिए sigma R W divided by sigma W, पंद्रह आठ सौ अस्सी divided by one forty three तो हमारी यहाँ पर जो इंडेक्स नंबर निकला है वो one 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 point zero five. तो इसका मतलब ये है कि यदि हम इस वर्ष की बात करें तो ग्यारह दशमलव ज़ीरो पाँच की वृद्धि हुई है मूल्यों में। तो इस तरह से गाइज हमने consumer price index number calculate करना सीखा। आप हमारे वीडियो को पसंद कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं तो ज़रूर से इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिए और हमारे पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए की यात्रा में अपना एक साथ देते रहिए। तो guys thank you, thank you so much.